Hey, what's up everybody, this is Jitendra and you're watching Graphics Mentor YouTube channel. Today we are going to discuss CorelDraw software, so without any further ado, let's get started. Image Tracing कैसे होता है, ये हम सीखेंगे. तो, image tracing की ज़ुरत हमें क्यों पढ़ती है? जब भी ऐसे कुछ typical characters या फिर कुछ ऐसे typical designs आजाते हैं, जहां पे हमारे पास time का limitation होता है, और हमें जल्दे से उस work को complete करके देना पड़ता है, तो वहाँ पे हम image trace से help लेके, अपने design को कुछ हद तक आसान बना सकते हैं. तो चले, सबसे पहले जल्दे से हम एक image को यहाँ पे import कर लेते हैं, जिसके लिए आपको file में जाके import option पे जाना पड़ेगा. Import में suppose मैं इस character को यहाँ पे trace करना चाहता हूँ, दो तरीके से trace की जा सकती है, एक trace यह हो सकता है कि आप pen tool यूज करो, और pen tool यूज करके इसके पूरे outline को draw करो, इस तरीके से आप कर सकते हो, बट एक और option है, जिसके बारे में मैं आज अस वीडियो पे discuss करने वाला हूँ, तो आपको बहुत interesting लगेगा, और बिना एक भी चीज़ ड्रॉ के हम लगभख जैसा है हमारा, वैसा ही हम trace करके निकाल लेंगे. Suppose आपके पास एक JPG है या कोई PNG है, और इसमें अगर आपको कुछ changes करने हैं, जैसे कि इसका जो T-shirt है, इसका color change करना है, इसके jeans का color change करना है, इसे बहुत ही आसानी से किया जा सकता है. तो सबसे पहले image का selection कीजिए, selection करने के बाद यहाँ पे trust bitmap का एक option आता है, click on that, इसमें वैसे तो कई सारे options हैं, बढ़ आपको यह देखना है कि किस category वाले में आप जा रहे हो, मतलब कि आप जिसका selection की हो, क्या वो कोई logo है, क्या वो कोई image है, इन सभी को हम trust कर सकते हैं, अलग-अलग category हमारे पास दिया गया है, तो suppose हम अभी जाएंगे click पे, क्योंकि clip art जो है, इस category में यह इसको बहतर तरीके से refine कर बाएगा, जब आप इस option पे जाते हैं तो आपके पास यहाँ पे zoom वगरा करने का option है, जिस इसको थोड़ा सा हम मगर चाहें तो zoom कर लेंगे, और zoom करने के बाद हम इसे नजदीक से देख सकते हैं, कि यह कैसा है, और इसके बाद हमारे पास यहाँ पर first of all आता है detail, यह आपका preview है जो before का है, मतलब पहले जो आपका clip का जो quality है वो आपको दिख रहा है, और one second जो dress होने के बाद आपको दिखेगा, वो आपके पास यहाँ पर दिख रहा है, तो इसके details को आप अच्छे से देख लो, और जो भी यहाँ पर details में changes करने हैं, मतलब कि अगर वो कम पे ही काम चल जा रहा है, अगर आपको और ज्यादा details की ज़ौरत है, तो आप इसलिए यहाँ से customize कर सकते हो, मतलब कि यहाँ पर click करके, आप अरामसे से adjust कर सकते हो details को, details 100% तक रख सकते हो, इससे जितना ज्यादा details हम रखेंगे, accordingly जो shape है हमारा, वो अच्छी तरीके से यह वहाँ पर trust हो जाएगा, अगर हम इसे कम रखे, तो यहाँ पर क्या होगा, पूरा detail नहीं आएगा, जैसे shades के हम अगर यहाँ पर बात करें, तो shades वगरा इसमें नहीं आ रहा है, जितना ज्यादा अगर आप इसको detail दो, और obviously जो file की quality है वो बहतर होगी, और साथी साथ वो थोड़ा heavy भी होगा, smoothing के हम बात करें, तो हम यहाँ से smooth कर सकते हैं, smooth कितना हमें चाहिए, हम यहाँ पर drag करेंगे sliders को, accordingly यहाँ पर process होता है, और process होने के बाद आप देख सकते हो, कि वो fast process होगा, ज्यादा smooth करने से जो shape है, आपका वो कहीं न कहीं distract हो जाता है, तो आपको यहाँ पर adjust करना है, और देखना है, कि जो details आपको चाहिए, क्या वो निकल के आ रहा है, इसके साथ corners को smooth करना चाहते हैं, तो corners भी smooth कर सकते हैं, तो इसके लिए हम बस इस आसान से step को follow करेंगे, और हमारा काम हो गया, फिर हमें OK बटन पे click करना पड़ेगा, OK में click करने के बाद, आप इसको direct drag करके लेके जा सकते हो, साइट पे, जैसे मैं paste board पे फिलाल लेके आ जाता हूँ, हम देख सकते हैं, कि जो हमारा clip था, वो easily dress हो चुगा है, अभी हम जब इस पे click कर रहे हैं, पूरा का पूरा clip हमारा एक साथ selection में आ रहा है, आपको individual अगर इन सभी का selection करना है, तो सबसे पहले ungroup करना पड़ेगा, once you ungroup, इसके बाद हम separate selection कर सकते हैं, और customize भी कर सकते हैं, जैसा भी हमारा requirement है, I hope ये concept आपको समझ में आ गया होगा, तो इस तरीके से हम लोग trace कर सकते हैं, इसके बाद अगर हमें jeans का color change करना है, ये सब भी आप easily कर सकते हो, इसे एक और example हम लेते हैं, और देखते हैं कि किस तरीके से दूसरे image को भी हम trace कर सकते हैं, once again हम फिर से import पे जाएंगे, और एक दूसरे character को हम भी ले आते हैं, और इसे हम trace करके देखेंगे कि ये कैसे trace होता है, सबसे पहले से scale में कर लूँगा, ताकि size जो इसकी है थोड़ी छोटी हो जाए, आप PNJ भी लाके easily इसको trace कर सकते हो, सिर्फ आपको bitmap पे click करना है, और once again यहाँ पे देखो कई सारे option है, जैसे कि line drawing वगएरा, अगर हम click करेंगे, तो जो भी preview है हमारा, वो हम देख सकते हैं, इसमें सर्फ और सर्फ outline वो draw कर दिया है, ठीक है, अगर आपको logos वगएरा पे जाना है, लोगो को trust करना है तो उसके रिए logos है, detail में logo पे जाना है, तो detail में logos पे जा सकते हो, line art पे जाना है, तो यहाँ से भी हम customize कर सकते हैं, अगर कोई image है हमारा, तो image को भी यहाँ पे quality image में low और high पे जा सकते हैं, तो one second हम पहले clip art पे ही चलेंगे, और जल्दी से इसे भी हम trust कर लेते हैं, तो हमने जैसे उसे click कराना, हमारा जो देखो, यहाँ पे changes है, वो इसली हमें देखने को मिल गया, तो हमारे जो भी clips हैं, उसको यह अच्छे से trust कर लेगा, एक चीज आपको यहाँ ध्यान क्या रखना है, जो भी gradient है उसको यह कभी भी dress नहीं कर पाता है, gradient फग्रेक्टर्स तो नहीं हो पाएंगे, बट overall जो है, वो dress जरूर हो जाता है, तो हम OK बटन पे click करेंगे, और हमारा जो tracing है, वो complete हो चुका है, इसके बाद हमें एंग्रूप करना पड़ेगा, अब यह किसी के भी colors को हम इसलिए ही चेंज कर सकते हैं, तो मेध है यह concept आपको समझ में आ गया होगा, तो इस तरीके से image को dress किया जा सकता है, और अपने use के according आप इसको customize भी कर सकते हो, तो इसी तरह के और भी videos पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करते हैं अभी, और अगर यह video आपको अच्छा लगा तो like and share करके हमें motivate करें, और साथ ही साथ playlist में जाके और भी इसी तरह के जो videos हैं उन्हें भी आप देख सकते हैं, so that's all guys, thanks for watching this video.